हेलो अब्रीबडी वेलकम टूर चानल आर हेल्टन वेलनेश तो टुड़े वियर गूंग टू डिसकस अबॉट बैनेफिट्स ओफ एलमंट्स बदाम खाने के क्या फायदे हो सकते हैं आज हम इसके बारे में जानेंगे एलमंट्स में कैल्शिम बहुत अच्छी कॉंटिटी में होता है और मैंगनीशिम अच्छी कॉंटिटी में होता है और यह वही इंग्रीडियंट्स हैं जो हमारी बोन्स को चाहिए यह मिनरल्स हमारी बोन्स में बढ़ाने में हेल्पफुल रहते हैं तो ऑस्ट्योपरोसिस हो का रिस्क बहुत कम हो जाता है यह हमारी immunity को boost up करते हैं जैसे zinc होता है यह अच्छी quantity में होता है elements में जिससे infections से हम बचे रहते हैं हमारी immunity improved हो जाती है और next benefit आ जाता है कि अगर digestive issues हैं हमें तो इसमें dietary fiber बहुत अच्छी quantity में होता है जिससे हमारा gut healthy रहता है fiber से क्या होता है कि आपको constipation होने की chances बहुत कम हो जाते हैं क्योंकि आपकी पैरिस्टेल्स है आपके bowel movements काफे regular रहते हैं elements में vitamin E और antioxidants बहुत अच्छी quantity में होते हैं जो कि हमें skin के लिए बहुत helpful है और हमारा जो glow है जो youthfulness है वो बनी रहती है अगर diabetic issues हैं blood sugar levels आपके control नहीं रहते हैं तो इसमें magnesium अच्छी quantity में होता है इससे क्या होता है कि insulin के sensitivity improve होती है और जब आप खाना खाते हैं तो उसके बाद आपके blood sugar levels एक दम से बढ़ नहीं पाते इसमें healthy fat बहुत अच्छी quantity में होता है carbohydrate बहुत ही कम होता है जिससे यह diabetes के लिए बहुत ही ज्यादा helpful हो जाता है next benefit आता है कि इसमें L-carnitine होता है जिससे क्या होता है हमारी memory अच्छी हो जाती है next आता है कि weight management में यह बहुत helpful रहता है क्योंकि इसमें healthy fats होते हैं proteins होती है fiber होता है जैसे आपको food cravings नहीं होते हैं आपको जल्दी-जल्दी कुछ junk foods खाने का मन नहीं करता और इसको आप इसमें antioxidants बहुत अच्छी quantity में होते हैं इससे क्या होता है कि जो tonic diseases है वो होने की chances बहुत कम हो जाते हैं जैसे diabetes है blood pressure है high blood pressure है और aging process बहुत कम slow down हो जाता है आपका stamina इंप्रूफ होता है इसमें mono unsaturated fats बहुत अच्छी quantity में होते हैं जिससे क्या होता है आपके LDL levels जो bad cholesterol है एलमंट्स में क्या होता है मैंगनेशियम, कैल्शियम, फाइबर और वाइटमिन ए ये अच्छे कॉंटिटी में होता है तो इससे क्या होता है आपकी इसकिन हेल्थ बहुत इंप्रोफ होती है और अगर आप इसको रगुलर्ली अपली डायट में इंख्लूट करते हैं तो आपको ये सब बेनिफिट्स मिल सकते हैं आपको ये सब बैनिफिट्स मिल सकते हैं